How to share Instagram story to Facebook business page. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, अगर आपको Instagram story Facebook page पर शेयर करना नहीं आती है तो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिएगा, ठीक है। इस वीडियो पे मैं आपको बताने वाला हूँ कंप्लीट तरीके जिसके मदद से आप अपने Facebook पेज, ठीक है, Facebook Business Page के अंदर पे आप अपने Instagram Story को शेयर कर सकते हैं जस्ट बाय वन क्लिक, ठीक है। तो दोस्तों कैसे पॉसिबल होगा, कैसे आपको करना है, ये सब कुछ आप इस वीडियो पे देख पाओगे। बस आप वीडियो को अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। चिल कीजिए, वीडियो को देखिए, अच्छे से बैठ के देखिए और समझिए यहाँ पर कि कैसे ये फ्यूचर काम करते हैं, कैसे दोस्तों ये पॉसिबल होगा, किस तरीके से आप कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आप लिंक चेकआउट कर सकते हैं और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, यहाँ पर आ, सबसे पहले जो कि आपको क्या करना चाहिए, ठीक है, आपको बिजनेस पेज बना लेना चाहिए अगर नहीं बनाया है Facebook का, ठीक है। Facebook पेज वगैरह यहाँ पर नहीं बनाया है तो बना लीजिए, हमारे चैनल पर भी आपको वीडियो मिल जाएगा, गाइडेंस अच्छे से कर रखा है। तो आइए दोस्तों, हम ओपन करते हैं अपना इंस्टाग्राम, अपना आईजी को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये है मेरा इंस्टाग्राम, आप चाहे तो फॉलो कर सकते हैं, ठीक है, डीएम वगैरह करना चाहते हैं तो यहाँ पे कर सकते हैं। सो यहाँ पर दोस्तों आपको, ठीक है, अगर अपना Instagram story Facebook business page पर शेयर करना है तो क्या करना चाहिए, मैं आपको बता दे रहा हूँ। आपको कनेक्ट करना होगा Facebook एंड इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम और Facebook को कनेक्ट करना है, ठीक है। तो ये दोनों दोस्तों कनेक्शन कैसे होगा, कनेक्शन करने के लिए आपको जाना है दोस्तों अपने मोबाइल के सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अकाउंट सेक्शन मिल जाएगा। अकाउंट सेक्शन पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर है आ, कुछ ऑप्शंस, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा वाला ऑप्शन है, आइए एक बार चेक कर लेते हैं अकाउंट कनेक्ट करने के लिए। तो review activity, switch account type and then sharing to other apps, ठीक है। तो आपको शेयरिंग टू अदर ऐप्स में जाना है, उसमें क्लिक कर देना है, Facebook को सेलेक्ट करना है, Facebook वगैरह यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको मिलेगा अकाउंट सेंटर, ठीक है। अगर आपने अकाउंट लॉगिन नहीं किया है तो अकाउंट सेंटर पे जाके आप यहाँ पे अकाउंट को लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले जाइए अकाउंट को लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपका जो यहाँ पर पेज है वो शो करेगा, ये है आपका बिजनेस पेज, ठीक है। तो आपका Facebook Business Page ये है, तो आपको यहाँ पर टैप करके ओपन करना है, आपका ब्लू टिक यहाँ पर लगा लेना है जो कि Facebook से हट जाएगा। तो Facebook का जो यहाँ पर टिक है वो चेंज होके आ चुका है मेरा Facebook Business Page में। ये दोनों कनेक्टेड है, ये मेरा Facebook है और ये मेरा Facebook Business Page है, ठीक है। तो मेरा Facebook में ये बिजनेस पेज मैंने ओपन कर रखा है। अभी दोस्तों मैंने यहाँ पर क्या कर दिया है, मैंने सेलेक्ट कर दिया है Facebook Business Page को, ठीक है। अभी दोस्तों यहाँ पर होगा क्या, your Instagram story, your Instagram post, automatically share option मैंने ओपन कर दिया है, ठीक है। Automatically share your Instagram story, your Instagram post, इसको ओपन कर दीजिए आप भी। उसके बाद प्रोफाइल पर जाएंगे, प्लस पर क्लिक करेंगे, स्टोरी पर क्लिक करेंगे और एक स्टोरी अपलोड करेंगे यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर कोई एक स्टोरी अपलोड करेंगे। सो ओके, यहाँ पर जस्ट, ठीक है, जस्ट यहाँ पर, अ, ये है अपलोड कर देंगे, कुछ है नहीं। सो इसको अपलोड कर देते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं your story का ऑप्शन आ रहा है दोबारा से, ठीक है, Facebook के अंदर पे। तो हम देखते हैं यहाँ पर कि सच में हमारा Facebook Business Page के अंदर पे क्या ये स्टोरी अपलोड होगा या फिर कहाँ पे होने वाला है, ठीक है। वो यहाँ पर सस्पेंस रहेगा फ़िलहाल के लिए, तो इसको हम शेयर कर दे रहा है। ओके, यहाँ पर शेयर, तो your story आ चुका है। ओके, यहाँ से आप इसको बंद कर सकते हैं Facebook स्टोरी को। तो शेयर करेंगे, शेयर करेंगे, शेयर करने के बाद मेरा Facebook पे यहाँ पर हो जाना चाहिए फ़िलहाल के लिए। तो Facebook आ चुका है। अभी हम जाएंगे Facebook के अंदर पे, ठीक है। इंस्टाग्राम पर जो है, अ, अपलोड हो चुका है। तो यहाँ Facebook को रिफ़्रेश करते हैं, your story, तो स्टोरी पे अभी तक नहीं आया है, ठीक है। हम जाएंगे पेज के अंदर पे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमने अपलोड किया है, ठीक है, बिजनेस पेज के लिए, तो वो पेज के अंदर पे नहीं आते हैं, वो आते हैं आपके Facebook स्टोरी के लाइन पे, ठीक है, Facebook स्टोरी के ऑप्शन पे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मेरा लोगो आप देख सकते हैं, ठीक है, लोगो मैंने जो सेट कर रखा था। तो फ़िलहाल दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ इंटरनेट कनेक्शन की वजह से, अ, प्रॉब्लम हुआ है, तो इसके वजह से यहाँ पर this photo could not be uploaded to your story बता रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों ट्राई अगेन करने से ये जो है अपलोड हो जाएगा, ठीक है, फ़िलहाल के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपका जो पेज है, ठीक है, बिजनेस पेज, उसमें अगर आप कुछ अपलोड करना चाहते हैं तो आपको पहले सेटिंग वगैरह सेट करना है और दोस्तों वो जो कि यहाँ पर ही आएगा, ठीक है, आपके योर स्टोरी के सामने में वो आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आइए, इसको ट्राई अगेन करते हैं। ओके, तो यहाँ पर दोस्तों फ़ोटो सही नहीं होने की वजह से ये अपलोड नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो बिज़नेस रिलेटेड कुछ अगर आप अपलोड करते हैं तो ये जो है अपलोड डेफिनेटली हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे शेयर कर सकते हैं Instagram Story को टू Facebook Business Page. लेकिन दोस्तों आप कुछ भी शेयर कर रहे हैं वो बिज़नेस रिलेटेड होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.